नमस्कार मेरास महन आप देख रहे हैं बिहारी नियूज बिहार में कोरोना पिछले कुछ दिनों से नियंत्रित नजर आ घार चुछ दिनों से बिहार में कोरोना के नए मामलों के संख्या पचीजthers नीचे लगतार मिल रही है जोटीक कहणा से तीन हजार से ज्यादा थे अब वह पचीस तो के नीचे हो चुके हैं जबकि जाच जो है बिहार में प्रते दिन लाख से ऊपर हो रही है यानि एक लाग से ज्यादा जाच होने के बावजूद मामलों में कमी आ रही है यह बिहार के लिए अच्छी बात है 23 अगस्त का बिहार कुरोना अपडेट बिहार स्वास्त विभाग ने आज जारी किया है जो नए संक्रमित मरीजों के पहचान हुई है इसके साथ ही बिहार में कुरोना के कुल संक्या पहुंच चुकी है एक लाख बाइस हजार 156 पर पहले एक नज़र डाल लेते हैं कि किस जीले से कितने नए संक्रमित मरीजों की पहचान हुई है उस पर अरड़िया 47, अरवल 16, औरंगाबाद 57, बाका 25, बेगु सराय 16, भागलपूर 115, बोजपूर 71, बक्सर 24, दरभंगा 38, इस्ट चंपारण 76, गया 81, गुपाल गंज 36, जमुई 10, जिहानबाद 42, कैमूर 16, कटिहार 96, खगरिया 18, किशन गंज 71, लखी सराय 20, मध्यपूरा 57, मधुबनी 97, मुंगेर 35, मुजफरपूर 127, नालंदा 70, नवादा 21, पटना 203, पुर्णिया 89, रोतास 59, सहरसा 120, समस्तिपूर 37, सारण 65, सिखपूरा 13, सीवहर 14, सिता मढ़ी 55, सिवान 43, सुपाल 56, वैसाली 41, वेश्ट चंपारन 43, इस तरह बिहार में, पिछले 24 गंटे में, बाइस उसने तालिस ने संक्रमित मरीजों की पहचान की गई है, स्वास्त विभाग द्वारत जारी किये जा रहे, अगर आकरोप पर हम नजर डाले, तो हम पाते हैं कि पिछले कुछ दिनों में, छो ऐसे जिले हैं, जहां संक्रमन काफी तेजी से नीचे गिरा है, जमुई, कैमूर, अरवल, लखी सराय, सीवहर, नवादा, यह छो जिले ऐसे हैं, जहां संक्रमन काफी तेजी से नीचे गिरा है, पिछले 20 दिनों में तो यहां संक्रमन प्रते दिन 50 से जादा कभी आया ही नहीं, यानि यह वो जिले हैं, जहां संक्रमन अब अपने कमतर आकरों की तरफ बढ़ गया है, खतम होने की कागार की तरफ बढ़ रहा है, लेकिन वहीं कुछ ऐसे भी जिले हैं, जो अभी भी सबसे जादा सम्वेदन सील बने हुए हैं, नौ जिले हैं, बिहार के जहां पर संक्रमन अभी अपने रखतार में हैं, वह बेगुसराय, पटना, मुझफरपूर, भागलपूर, कटिहार, अररिया, पुर्वी चंपारन, मधु बनी, यह वह जिले हैं, जहां पर संक्रमन जो है, वह काफी तेजी से, अभी भी तेजी से आ रहा है, ने संक्रमत मरीजों की पहचान अभी भी लगतार, यहां 100 या उससे जादा की लगतार औस तन हो रही है, लेकिन यह भी देखना होगा कि पटना में जहां आकरा पहले 500- 600 मिलता था, कल 200 के आसपास का था, आज 203 पर आ गया है, यानि पटना में भी अब संक्रमन की जो इस्तिती है, वो नियंतरी थोती नजर आ रही है, हलां कि अभी भी यहां मामला 200 के उपर आ रहा है, मुजफर पूर्बेगुसरा भागलपूर, यहां भी लगतार मामलों में 100 से जादा की बढ़ोतरी दर्ज की गई है, अब बात कर लेते हैं, बिहार में एक्टीब केसों की, तो वो 23,000 के आसपास अब बिहार में एक्टीब केस अभी मौजूद है, इसके अलावा अगर बात करें, बिहार में टेस्टिंग की तो वो एक लाक से जादा अभी भी भीछाल ले चुका है जहां तेस का recovery rate 74 परतीसत है वह बिहार का recovery rate 89 परतीसत से जादा हो चुका यानि यह करना अब गलत नहीं होगा कि बिहार में कोरोना नियंतरित होता नजर आ रहा है पहले के तूलला में हलाँकि अभी भी बहुत कुछ करने की जरूरत है सोसल डिस्टेंसिंग बनाए रखने की आम जन्ता को जरूरत है बाहर निकलते वक्त मासके का उपयोग करने की जरूरत है जो भी सुरक्षा के माना के उसको अपनाए रखने और उसका इस्तमाल करने की जरूरत है ताकि जो संक्रमन की जो रफ्तार जो लगतार नीचे गिरते जा रही है वो तेजी से और नीचे गिरे और बिहार को इस कोरोना से छुटकारा मिल सके तो ख़बरों में बने रहने के लिए देखते रहे बिहारी न्यूज धन्यवाद